Good morning my dear student, मैं नीतीश सर आप लोगों के लिए physics का अगला वीडियो लेके आया हूं। माय डियर स्टूडेंट, जैसा कि हमारी और आपकी कल वीडियो के माध्यम से मुलाकात हुई थी, उस वीडियो में हमारा जो चैप्टर थ्री चैप्टर स्टार्ट हुआ, बुक के हिसाब से जो भी हो टू हो, हमने जो आपका थ्री चैप्टर स्टार्ट किया उसका नाम क्या था माय डियर स्टूडेंट? विमीय विश्लेषण। ठीक है, उसमें हमने बहुत सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस कर रखा है, जैसे मूल राशियां, मूल मात्रक, व्युत्पन्न राशियां, व्युत्पन्न मात्रक, पूरक राशियां, पूरक मात्रक, हमारी कुछ सिस्टम थे। ठीक है, <laughs> कल हमने आपको सिस्टम पढ़ाए थे, कुछ सिस्टम थे, उन सिस्टम के बारे में हमने आपको बताया था। ठीक है, तो इन और थोड़ा सा हमने विमीय सूत्र के बारे में बताया था। तो आज का जो सेशन है, आज का सेशन स्पेशल आपके लिए आया है और इसमें आपको सिर्फ हम यही बताएंगे। क्या बताएंगे माय डियर स्टूडेंट? विमीय सूत्र। दिख रहा होगा माय डियर स्टूडेंट आपको, जैसा कि बोर्ड पे दिख रहा होगा क्या लिखा है, विमीय सूत्र लिखा है। आज हम बात करेंगे विमीय सूत्र के ऊपर। ठीक है, तो वहां हमने कल हमने कहा था थोड़ा सा ट्रायल दिया था। ठीक है, कल आपका ट्रायल था, ट्रेलर था, पिक्चर आज चलेगी। ठीक है, पिक्चर आज, आज रिलीज होगी, कल आपका छोटा सा ट्रेलर था। इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, कहीं छोड़कर मत जाइए, और हो सके तो copy pen paper, copy pen लेके इस वीडियो के सामने बैठें और फिर देखें। ठीक है, और जो भी आवश्यकता हो वो अपना नोट कर सकते हैं हिंट्स के तौर पर। ठीक है, वीडियो अंत तक बढ़े रहिए, वीडियो भले ही बड़ा या छोटा हो, लेकिन आज की वीडियो में बहुत ही मजा आएगा। आपको एक एक चीज़ क्लियर करेंगे, थोड़ा बड़े भला हो जाए, हंसी सब कुछ होगा। ठीक है, आज आपको हर चीज़ के बारे में एक्सप्लेन जितना भी हो सकता है उतना हम करेंगे। ठीक है, चलो आओ चालू करते हैं। माय डियर स्टूडेंट, जैसा कि हमने आपको बताया था विमीय सूत्र, कल हमने बताया था ये सारी चीजें रिवीजन करा दें। जब किसी, जब किसी व्युत्पन्न राशि के मात्रक को आवश्यक मूल मात्रकों के पदों में लिखा जाता है, ठीक है, लिखा जाता है तो उसे उस राशि का विमीय सूत्र तथा मूल मात्रकों पर चार घातांकों की विमाएं कहते हैं। कहा था कल हमने बताया था माय डियर स्टूडेंट, जो विमीय सूत्र होता क्या होता वो ये लिखा, जब किसी व्युत्पन्न राशि के मात्रक को आवश्यक मूल मात्रकों के पदों में छोटा छोटा लिखा जाता, बताया था तोड़ करके, तो उसे उस राशि का विमीय सूत्र तथा मूल मात्रकों पर चार घातांकों की विमाएं कहते हैं। ये तो क्लियर होगी, इसके बारे में ज्यादा नहीं बताना है। ठीक, अब देखो ये जो सीट आपको दिख रही है बोर्ड पर, ठीक है, ये आपको हम बता चुके हैं, एक बार फिर बता दें, इसको ध्यान से देख लेना। ये आपका जो भी वीडियो चलेगा माय डियर स्टूडेंट, पूरा वीडियो चलेगा, इस पूरे वीडियो में इसी सीट का काम आएगा। लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, ज्योति तीव्रता, विद्युत धारा और पदार्थ की मात्रा, ये सात क्या होती माय डियर स्टूडेंट? मूल राशियां। इन सात मूल राशियां होती हैं तो मूल मात्रक होते हैं कौन कौन से? Metre, kilogram, second, kelvin, candela, ampere और मोल। ठीक है, ये हमारे साथ क्या होते हैं? मूल मात्रक होते हैं। ठीक है, इतनी चीजें पढ़ रखी हैं। ओके, आगे चलो, इन्हीं को प्रदर्शित कर, इन मूल मात्रा, इन मूल राशियों को प्रदर्शित, यानी मूल मात्रा कह दो, इनको प्रदर्शित करने के लिए छोट कुल सिंबल बनाए गए हैं जिसे हम बोलते हैं विमीय संकेत। ये देखिए अगला जो सीरीज रही, अगला वो आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ओके, आ गया दौड़ के। ओके, विमीय संकेत। अब याद रखना, डायरेक्ट आपको दिमाग में रख लेना, अभी पूरे वीडियो में काम आएगा। लंबाई के लिए कैपिटल एल लगाना है, द्रव्यमान के लिए कैपिटल एम, समय के लिए कैपिटल टी, और ताप यानी केल्विन के लिए कैपिटल के या थीटा, और ज्योति तीव्रता के लिए सी डी, ज्योति तीव्रता के लिए सी डी। हाँ, यहां से एक चीज गायब हो गई, मालूम है कौन चीज गायब हो गई? नहीं पता। देखो ये जो मोल होता है, मोल इसके लिए होता है, एम्पियर वाला वही वाली सीट है, ठीक है। यहाँ पर कैपिटल ए, अब सही है, अब सही है। देखो लंबाई के लिए एल, द्रव्यमान के लिए एम, समय के लिए टी, ताप के लिए के या थीटा, ठीक है। कहीं पर के भी लगा देती है, नहीं तो थीटा भी यूज करती है अधिकतर थीटा। ज्योति तीव्रता के लिए सी डी और विद्युत धारा के लिए कैपिटल ए बनाएंगे, और पदार्थ की मात्रा के लिए स्मॉल एम ओ एल लिखेंगे। एक बार दिमाग पर रख लो, चालू करें। ओके, इसी के साथ ही हम इस आगे बढ़ते हैं। My dear student, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, सबसे पहले हम बात करते हैं क्षेत्रफल की। ध्यान समझना, क्षेत्रफल का क्षेत्रफल। तो my dear student सबको पता होगा क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला होता है लंबाई इंटू चौड़ाई होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई इज इक्वल टू हो गया। My dear student आपको पता है लंबाई हम किस में नापेंगे? मीटर में, ठीक है। लंबाई किस में नापेंगे? मीटर में। और मीटर के लिए सिंबल क्या आएगा? देखो कैपिटल एल। मीटर के लिए क्या आएगा? कैपिटल एल आएगा, सही। आगे चलो, हमने बताया एल। अब देखो यहां से तो ये एक क्षेत्रफल है, लंबाई है, लंबाई के लिए क्या आएगा? कैपिटल एल। लंबाई किस में नापेंगे? मीटर में। और मीटर के लिए क्या आएगा? कैपिटल एल, सही है। मीटर के लिए क्या आएगा? लंबाई मीटर में नापेंगे, इसके लिए क्या है? Capital L. चौड़ाई हम किस में नापेंगे? ये भी मीटर में नापेंगे। मूल, मूल वैसे तो और किस में नाप सकते हैं, लेकिन मूल मात्रक चौड़ाई का मीटर होगा। मीटर के लिए क्या आएगा? Capital L. देखो आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जो आपने बोला वो आपकी स्क्रीन पर ये रहा। लंबाई के लिए कैपिटल एल, चौड़ाई के लिए capital L. My dear student दोनों का आपस में गुणा कर दिया तो एल इंटू एल बन गया एल स्क्वायर। यही हो गया विमीय सूत्र किसका? क्षेत्रफल का, ठीक है। तो दिमाग में रखना, अगर कोई पूछे क्षेत्रफल का मात्रक तो आपको बताओगे मीटर स्क्वायर। क्षेत्रफल का मात्रक पूछे तो आंसर होगा मीटर स्क्वायर, और क्षेत्रफल की विमीय सूत्र की बात करें तो होगा एल स्क्वायर, एल टू या एल टू बोल सकते हैं। ओके, क्या बोलेंगे? एल टू बोल सकते हैं। आगे देखो, दूसरा आपका my dear student formula लिखा है, वो लिखा आयतन, सॉरी आयतन, आयतन बराबर किसी भी चीज का घन, मान लो घन का आयतन निकालना, घन आपका, तो फॉर्मूला क्या होता है my dear student? आयतन बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई और इंटू ऊंचाई, यही होता है। लंबाई गुणे चौड़ाई इंटू ऊंचाई। My dear student लंबाई किसमें नापेंगे? मीटर में, क्या आएगा? Capital L. चौड़ाई किसमें नापेंगे? मीटर में, क्या आएगा? Capital L. ऊंचाई किसमें नापेंगे? कैपिटल, ऊंचाई किसमें नापेंगे? मीटर में, क्या आएगा? Capital L. तीनों के लिए my dear student क्या आएगा? Capital L. ध्यान समझना, तो इन तीनों के लिए हमने लगा दिया कैपिटल एल। ध्यान रखना, लंबाई के लिए कैपिटल एल, चौड़ाई के लिए कैपिटल एल, ऊंचाई के लिए कैपिटल एल, इन तीनों एल को मिला दिया तो हमारा बन गया एल की पावर थ्री। तो होता है आयतन का, जो आयतन होता है किसी चीज का, आयतन निकालते हैं, आयतन होता है उसका जो विमीय सूत्र होता है वो होता है एल क्यू, यानी एल की पावर थ्री। समझ में आया? आराम समझो, रिलैक्स होके। और इसके बारे में ज्यादा कुछ बतानी तो पता ही होगा, आगे चलो। My dear student बात करते हैं घनत्व की। किसकी बात करें? घनत्व की। घनत्व, डेंसिटी जानते होगे। घनत्व, घनत्व में आप घनत्व संबंधित बहुत बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न आते हैं। जैसे आपने my dear student high school में एक चीज पढ़ी होगी, पता है हाई स्कूल में आपको एक चीज पढ़ाई हुई होगी केमिस्ट्री में, जिसका नाम था क्या नाम था, क्या नाम था, धातु निष्कर्षण पढ़ा था। धातु निष्कर्षण वाले चैप्टर में आपको बताया गया होगा गालक, अम्लीय गालक, भर्जन, अधात्री, मैट्रिक्स पढ़े थे। हाँ, अधात्री जब हम छोटे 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 पीस में काट लेते हैं उसे किसे अयस्क कहते हैं, पढ़ा होगा, किसे अयस्क कहते हैं, किसे खनिज कहते हैं, खनिज को कब अयस्क कहते हैं, कब कब नहीं कह सकते हैं, गा-, अम्लीय गालक, क्षारीय गालक, अधात्री, मैट्रिक्स, भर्जन, ठीक है, सांद्रण, बहुत सारी क्रिया। उसमें आपने पढ़ी होगी झांक प्लवन विधि, पढ़ी थी झांक। अब देखना ध्यान से my dear student, झांक प्लवन विधि में वहां पर एक, एक लाइन आपने पढ़ी होगी कि हम क्या करते हैं, अशुद्धियों और धातु को छोटे छोटे पीस में कूट करके दलित चक्की में पीस लेते हैं। उस दलित चक्की में दो पार्ट लगे होते हैं, नीचे वाला पार्ट स्थिर होता है, ऊपर वाला पार्ट घूमता रहता है, इसलिए उस पूरी शुद्ध अशुद्ध जो भी हमारा खनिज होता है, अयस्क होता है, उस अयस्क को बिल्कुल पाउडर के रूप में परिवर्तित कर देते हैं। ऐसे समझ तो दलित चक्की को ऐसे समझो my dear student, जैसे हमारे घर में चकिया नहीं होता, वो चकिया, चकिया में गेहूं पीसे जात तो नीचे वाली नी, जो नीचे वाला पार्ट होता है वो नहीं घूमता, लेकिन ऊपर वाला पार्ट घूमता है, घूमता है। तो इस प्रकार उसमें जो पिसता है उससे पाउडर सा बन जाता है। उसे हम जब किसी चीड़ के तेल में, याद आया एक बड़ी सी नांद होती थी बड़ी, उसमें नीचे टोंटी लगी होती, चीड़ के तेल में उसको घोल देते हैं उसको, किसको, वो जो पाउडर होता है। वहां पर आपको बताया गया होगा जो हमारी अशुद्धियां होती थी वो तली में बैठ जाती हैं और जो शुद्ध धातु होती है वो उस पानी की तली के ऊपर आ जाती है, आ जाती है पानी के तली के ऊपर आ जाती है। फिर हम क्या करते थे, वहां पर बताया जाता है कि वो टोंटी लगी होती है जो टंकी में, खोल देते हैं, तो खोल देते ऊपर की जो भी धातु, जो शुद्ध धातु होती है वो धीरे धीरे लगभग नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फाइव वो पानी के साथ बह करके दूर चली जाती है और अशुद्धियां तली में बैठ जाती है। क्यों? क्योंकि जिनका घनत्व ज्यादा होता है वो नीचे। पढ़ा था, आपको समझ में आया कि नहीं आया? चलो वहां पढ़ा हो घनत्व के बारे में, ठीक है, पता था हमें, हमें याद पता नहीं, हमने बता दिया तुम्हें, सही हो आप समझना, ठीक है। चलो घनत्व, तो my dear student घनत्व बराबर क्या होता है, देखो ध्यान से, घनत्व बराबर हमने आपको बताया था कल, घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन। देखो स्क्रीन पर ये रहा घनत्व बराबर, देखो मास, इंग्लिश में, इंग्लिश में लिखा है, ठीक है, घनत्व बराबर मास मतलब द्रव्यमान होता है, चाहो तो अपनी हिंदी लिख लेना कॉपी में, ठीक है, हम बताते चले। घनत्व बराबर द्रव्यमान, वॉल्यूम मतलब आयतन, फॉर्मूला होता है my dear student, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन होता है। द्रव्यमान के लिए हम क्या लगाएंगे, कैपिटल एन, अभी हमने पीछे बताया, दिखा दे एक आध का, बताओ बहुत टाइम लगेगा ऐसे तो। देखो द्रव्यमान के लिए हम क्या लगाएंगे, कैपिटल एम, तो द्रव्यमान के लिए हमने यहां लगा दिया, क्या लगा दिया, कैपिटल एम।
लगा दिया। तो द्रव्यमान के लिए हमने लगा दिया my dear student capital M. ये वॉल्यूम मतलब आयतन, और आयतन का विमीय सूत्र आप निकाल सकते, डायरेक्ट आप लगा सकते एल क्यू। तो यहाँ हमने रख दिया my dear student L Q. ये देखो ध्यान देखना, एल की पावर थ्री प्लस की है, जब ये नीचे से उठ करके ऊपर जाएँगे तो पावर हो जाएँगी एम एल माइनस थ्री। क्या हो जाएगा? एम एल माइनस थ्री। कोई दिक्कत, यानी घनत्व बराबर हो गया M L minus three. Next चलो आगे वीडियो चले आगे चलो, कोई दिक्कत यहां तक चलो। My dear student आगे हम बात करते हैं वेग की। तो वेग के बारे में जैसा कि पता होगा, वेग कैसी राशि याद रखना, वेग एक, वेग एक वेलोसिटी, सॉरी वेग को इंग्लिश में वेलोसिटी बोलते हैं, और वेग एक वेक्टर क्वांटिटी है। कैसी राशि है? वेक्टर क्वांटिटी, सदिश राशि है। कोई दिक्कत, अब my dear student पता होगा वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय। क्या होता है? वेग बराबर विस्थापन बटे समय। अब विस्थापन पता है, विस्थापन का मतलब होता है my dear student किसी कण की प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच की दूरी को हम देख लो, इधर देखो फटाफट बता दें, ऐसे तो बहुत टाइम लगेगा। देखो वेग, जैसे से मान लो कोई, कोई एक यहाँ पर एक लड़का है पॉइंट ए पर, हमें नहीं लगता है कि आपको पता होगा, शायद का पता ही ना हो वेग का होता है। जैसे पॉइंट ए पर था my dear student, कोई लड़का पॉइंट ए से चला, कहाँ पहुंचा? पॉइंट बी में। अगर नाइन्थ में पढ़ा होगा तो समझ तो पता होगा, नहीं तो ऐसे क्या पता होगा। पॉइंट ए से चले, कहाँ चले my dear student? Point A से चले, ठीक है, पॉइंट ए से चले। ये दूरी इसने ए से बी तक चलने में कितनी? तीन, तीन मीटर दूरी तय करी, और बी से सी तक चलने में इसने कितनी दूरी तय करी? चार मीटर दूरी तय करी। अब ध्यान समझना, अगर कोई आपसे ये पूछे, ये बताओ इसने कितनी डिस्टेंस तय करी, तो डिस्टेंस तो आप बता देंगे, क्या बताएंगे my dear student? तीन और प्लस चार, कितनी डिस्टेंस तय करी? सात मीटर। डिस्टेंस सात मीटर तय करी उसने, अचीव की। लेकिन अगर, अगर आपसे पूछे विस्थापन कितना हुआ, तो विस्थापन सात नहीं हुआ। क्यों? विस्थापन का मतलब होता है my dear student किसी कण की प्रथम स्थिति और उस कण की अंतिम स्थिति के बीच की जो दूरी होती है उसे हम विस्थापन कहते हैं। देखो व्यक्ति ने बिंदु ए से चलना शुरू किया, बिंदु सी पर रुक गया, तो ए और सी के बीच की दूरी वही तो विस्थापन कहलाएगी। ये आपका क्या कहलाएगा? विस्थापन। ये आपका क्या कहलाएगा my dear student? ये आपका विस्थापन कहलाएगा। यहां तक बात भेजा में घुसी, यहां तक बात बिल्कुल क्लियर हुई my, my dear student. यानी कोई व्यक्ति था वो ए से चला और सी पे रुका, तो पहली स्थिति हो गई ए और लास्ट पोजीशन हो गई सी, तो ए और सी के बीच की दूरी होगी वही आपकी क्या कहलाएगी? वही आपका कहलाएगा डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, डी एस लिख रहे हैं तो याद रखना, डिस्प्लेसमेंट इंग्लिश बोलते हैं विस्थापन। अब देखो ये तीन है, ये चार है, ये नब्बे अंश का कोण बनेगा, तीन चार, तो ये पांच निकलेगा, पता होगा मैथ में कितना निकलेगा? पांच। तो आपका विस्थापन कितना होगा? विस्थापन आपका पांच होगा। समझ में आ गया? तो विस्थापन और ड-, मतलब विस्थापन और दूरी में अंतर है मैम, ठीक है। बि-, दूरी का मतलब होता है टोटल, टोटल जितनी भी लेंथ है my dear student, तो टोटल लंबाई जोड़ दो और वो आपकी क्या हो गई? दूरी हो गई। और विस्थापन का मतलब होता है पहली स्थिति और अंतिम स्थिति। जैसे कोई व्यक्ति यहां से चले घूम करके फिर यहां आ जाए तो विस्थापन जीरो होगा, लेकिन दूरी थोड़ी कभी जीरो होगी, ठीक है। चलो अब समझ में आ गया, जब जब ये टॉपिक आएगा my dear student तब आपको और क्लियर करेंगे, ठीक है। अभी इतना टाइम भी नहीं है और उस पर अभी जोर भी नहीं दे सकते, हम जो सिखाना है वो देखो। तो my dear student सबसे पहले हम बात करते हैं वेग की। तो हमने क्या बताया, वेग बराबर डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, जैसा कि हमने बताया। तो डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट को क्या कहते हैं, विस्थापन। आप देख लेना, लिख लेना अपना। डिस्प्लेसमेंट को हिंदी में विस्थापन बोलते हैं, टाइम तो जानते हैं समय। तो डिस्प्लेसमेंट हम नापेंगे किसमें my dear student, हम डिस्प्लेसमेंट किसमें नापेंगे, आपका आंसर होगा मीटर में, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट हम नापेंगे मीटर में, तो मीटर के लिए क्या लगाएंगे my dear student, capital L. समय के लिए क्या लगाएंगे, टी। तो टी को ऊपर कर दो, ये बन गया एल टी माइनस वन। क्या बन गया my dear student, यहां से बन गया L T minus one. Clear समझ में आया? तो ये इसका विमीय सूत्र होता है एल टी माइनस वन। चलो नेक्स्ट my dear student बात करते हैं त्वरण की। त्वरण बराबर होता है वेग परिवर्तन बटे समय। ध्यान रखना क्या होता है, त्वरण बराबर होता है वेग, त्वरण बराबर फॉर्मूला होता है त्वरण बराबर वेग परिवर्तन बटे समय, ठीक है। अगर किसी को स-, अगर किसी को त्वरण और वेग डिटेल से नहीं आ रही समझ में तो ठीक है, तो हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जाकर के वहां पर इंग्लिश में होगा, ठीक है, एसिलेशन और वेलोसिटी के नाम से एक वीडियो पड़ा होगा, उस वीडियो को सही से देख लो, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जब आप, हम आपको तभी पढ़ा पाएंगे my dear student जब आपका सिलेबस का, जब आपके सिलेबस का चैप्टर आएगा, सिलेबस में होगा, सिलेबस में है लेकिन जब आएगा तभी पढ़ा पाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर आपको पढ़ना है तो वहां से जाकर के आप वीडियो देख सकते हैं। त्वरण, त्वरण बराबर फॉर्मूला होता है, त्वरण बराबर फॉर्मूला होता है my dear student वेग परिवर्तन बटे समय। अब देखो आगे, वेग परिवर्तन बटे समय, तो त्वरण बराबर वेग परिवर्तन क्या होता है माय, वेग परिवर्तन को इंग्लिश क्या लिखा, चेंज ऑफ वेलोसिटी, हिंदी में लिख लेना आप अपना, वेग परिवर्तन बटे समय। और वेग का, वेग का जो विमीय सूत्र था वो आप पीछे निकल के आए, देखो ध्यान से, इनको याद रखना तो आगे आएंगे। वेग का हम अब तो काउंट नहीं करेंगे क्योंकि एक बार हम कर चुके। तो वेग का विमीय सूत्र होता है एल टी माइनस वन, ये जब करोगे my dear student तो अपने आप रट जाएंगे। तो वेग का जो विमीय सूत्र होता है वो होता है क्या, वेग का विमीय सूत्र होता है एल टी माइनस वन, ठीक है। तो चेंज ऑफ वेलोसिटी या वेलोसिटी कह दो, विमीय सूत्र तो वही रहेगा। तो वेग का विमीय सूत्र हमने लिख दिया एल टी माइनस वन और टाइम का लिख दिया टी। टी जब ऊपर जाएगा तो टी माइनस होगी, तो एक और एक निगेटिव हो जाएंगे। तो जो त्वरण होता है, त्वरण का विमीय सूत्र हो गया my dear student L T minus two. क्या होता है, त्वरण का विमीय सूत्र होता है एल टी माइनस टू। अगर पूछें त्वरण का मात्रक बताओ तो मात्रक तो रटा होगा, क्या होता है, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। क्या होता है my dear student, त्वरण जो होता है, त्वरण का विमीय सूत्र नहीं, त्वरण का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर और विमीय सूत्र होता है एल टी माइनस टू, ठीक है, एल टी की पावर माइनस टू। ओके, अब हम बात करते हैं कोणीय त्वरण। किसकी बात करें, कोणीय त्वरण। ये आपको आपके सिलेबस पढ़ाएंगे कब, देखो जैसी मान लो, जैसी मान लो हम, हम my dear student हम इस पर रोड पर दौड़ें तो ये हमारी कौन सी हुई, रेख रेखी गति हुई सीधी। लेकिन अब कुआँ हो, जैसे ये कुआँ है, इस कुआँ के आसपास अगर आप दौड़ें तो ये कौन सी गति हुई, तो ये आपकी गति कहलाएगी वृत्तीय गति। कौन सी गति कहलाएगी, ये आपकी गति हो जाएगी वृत्तीय गति, ठीक है, ये आपकी वृत्तीय गति कहलाएगी, ठीक है। देखो जब हमारा, जैसे हम रोड पर चलें my dear student, हम रोड पर चलें, हम, हम किसी ग्राउंड में दौड़ें, वहां पर जो त्वरण होगा, यानी ऋजुरेखी गति में जो त्वरण होगा, सीधी रेख जो हमारी सिंपल गति में त्वरण होगा, वो तो हमारा कहलाता है त्वरण, नॉर्मल त्वरण, या इसे पूरा नाम होता है इसका रेखी त्वरण। अभी तक आपने ध्यान समझना my dear student, अभी तक आपने जो भी जितना भी पढ़ा है अपनी हाई स्कूल तक, जितनी भी चीजें पढ़ी, त्वरण, वेग, विस्थापन, वो सभी रेखी नाम से थे, ठीक है। लेकिन अब फर्स्ट ईयर में एक चैप्टर होगा वृत्तीय गति, वहां पर जितनी भी चीजें पढ़ेंगी वो सारी चीजें डबल पढ़ेंगी, उसका नाम हो जाएगा कोणी, कोणी शब्द लग जाएगा, ठीक है। जैसे ध्यान समझना, हम तुम्हें समझा दें, हम आपकी भाषा में समझाएं। जैसे my dear student, आपने हाई स्कूल नौ दस में, आपने नौ दस में एक चीज पढ़ी थी त्रिकोणमिति में, टेन थीटा पढ़ी, ध्यान समझना। आपने ये नौ और दस में, द, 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 नौ में, दस में मान लो, कहा नौ में हो ना, हट गए हो, जो भी हो आप समझना। तो आपने एक नौ में और दस में, नौ प्लस दस, या इसी को दस कह दो, नौ प्लस दस दोनों मिला करके आपने एक चीज पढ़ी थी, वो पढ़ी थी टेन थीटा पढ़ी थी, तो ओके। अब आपने टेन थीटा पढ़ी थी, अब जैसे ही आप इंटर में आए तो इंटर में ये थीटा जो होता, टेन थीटा तो पढ़ेंगे और भी इसके पढ़ेंगे, त्रिभुजों के गुण वगैरह पढ़ेंगे, लेकिन इसका एक नया फंक्शन पढ़ने को मिलेगा, वो पढ़, अभी तक आपको ये पता नहीं होगा टेन का भी भाग दे सकती, पता था नहीं था। तो अब आप फर्स्ट ईयर में जब आए तो आप यहाँ पढ़ेंगे टेन की पावर माइनस थीटा, ध्यान समझना। जब आपने हाई स्कूल में पढ़ा तो पढ़ा था टेन थीटा, और इंटर में आप एक नया फंक्शन पढ़ेंगे, वो पढ़ेंगे टेन की पावर माइनस थीटा, मतलब इसे कहते हैं हम टेन इनवर्स थीटा। क्या कहते हैं इसे, बोलते हैं tan inverse theta. High school में जितने भी आपने त्रिकोणमिति में फॉर्मूला पढ़े थे उसके डबल, उस, उस उतने ही फॉर्मूला आपको इनवर्स फंक्शन पढ़ने पड़ेंगे, दो चार एक्स्ट्रा होंगे, समझ गए। टेन थीटा में हाई स्कूल नौ दस में त्रिकोणमिति में जितने फॉर्मूला पढ़ेंगे उतने ही फॉर्मूला आपको टेन इनवर्स में पढ़ने पड़ेंगे। अब जैसे ही आप बीएससी में पहुंचेंगी तो बीएससी में यहाँ पर एक चीज और लग जाती है नई, उसे बोलते हैं tan H theta, tan H theta, इसे बोलते हैं टेन हाइपरबोलिक थीटा। वैसे इसे प्रोनाउंसिएशन जो होता है वो होता है हाइपरबोलिक ऑफ टेन थीटा, ध्यान समझना। हाई स्कूल में पढ़ा था टेन थीटा, इंटर में एक नई चीज पढ़ेंगे टेन इनवर्स थीटा, और बीएससी में जब पहुंचेंगे तो वहां पर एक पढ़ेंगे टेन एच थीटा, मतलब हाइपरबोलिक ऑफ टेन थीटा। क्या पढ़ेंगे, हाइपरबोलिक ऑफ टेन थीटा।
इतनी बात क्लियर है? क्या पढ़ेंगे my dear student? Hyperbolic of tan theta, ठीक है। तो ये हमने थोड़ी सी बताने की मेरी बात थी कि क्या पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब, अब आ जाओ अपने टॉपिक पर। हम बताएं, अभी तक आपने जो भी त्वरण पढ़े थे वो तो उनके जो भी पढ़ा, त्वरण पढ़ा, वेग पढ़ा, विस्थापन पढ़ा। अब आप इस फर्स्ट ईयर में एक चीज, एक चैप्टर पढ़ेंगे वृत्तीय गति, वहां पर सबके आगे एक शब्द जुड़ जाएगा कोणीय। जैसे मैंने बताया त्रिकोणमिति में बदल जाएंगे, ऐसे ही, कोई दिक्कत तो नहीं। चलो आगे चलो। तो my dear student यहाँ फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है कोणीय। तो परेशान ना होना कहीं नहीं, क्योंकि अभी आपने पढ़े नहीं तो my dear student कैसे पता होंगे आपको। अभी आप सिर्फ तरीका सीखो, हम आपको सिर्फ सिखा रहे हैं विमीय सूत्र कैसे निकालेंगे, ठीक है। फिर आप कोणीय त्वरण के बारे में पढ़ाएंगे तो अपने आप फॉर्मूला आपको याद हो जाएगा। जरूरी थोड़ी कॉपी धर के रटना पड़ेगा, रटना नहीं है, आप समझ लो। हमने बताया इस चैप्टर में सिर्फ आप इतना सीख जाओ कि विमीय सूत्र निकालना सीख जाओ, ठीक है, और अपना प्रैक्टिस कर लो। इसके बाद जैसे ही हम आपको पढ़ाएंगे उसकी परिभाषा, उसका डेरिवेशन, उसके बारे में बताएंगे और उसके फॉर्मूला सिद्ध कराएंगे तो अपने आप विमीय सूत्र निकाल लेंगे, सही है। तो रटने की कोशिश ना करना। चलो, कोणीय त्वरण बराबर होता है my dear student change of change of angular velocity upon time. जैसे देखो इस ऐसा समझो, त्वरण बराबर था वेग परिवर्तन बटे समय था, ध्यान समझना इन दोनों एक से, तो समय त्वरण बराबर वेग परिवर्तन बटे समय था। उसी प्रकार यहां से बन जाएगा कोणीय त्वरण बराबर होता है का कोणीय वेग परिवर्तन बटे समय, हिंदी में लिख लेना, ठीक। कोणीय त्वरण बराबर कोणीय वेग परिवर्तन बटे समय, कोणीय वेग परिवर्तन समय होता है। कोणीय वेग परिवर्तन जो कोणीय, सॉरी कोणीय वेग होता है, कोणीय वेग का विमीय सूत्र होता है टी माइनस वन और समय का टी, टी ऊपर कर दो तो कोणीय त्वरण का विमीय सूत्र होता है टी माइनस टू। कितना होता है my dear student? T minus two. चलो नेक्स्ट देखते हैं, अगला है बल। क्या है my dear student? बल। तो ये तो आपने जरूर पढ़ा होगा, एफ बराबर एम ए, न्यूटन के द्वितीय नियम से पढ़ा था। क्या पढ़ा था? एफ बराबर एम ए। इनको याद रखना, ठीक है। ये तीन चार बहुत काम है, जैसे त्वरण है, वेग है, ये बार बार यूज होंगे, ठीक है। तो एफ बराबर एम ए, एफ बराबर एम ए की बात करें, आपने पढ़ा था my dear student, Newton ने बताया था अपने द्वितीय नियम में एफ बराबर एम ए, ठीक। अब यहां से बात, बात खड़ के सुन लो, अगर कोई पूछे कि बल की खोज न्यूटन के कौन से नियम से हुई, तो, तो बताओ आपका आंसर होगा न्यूटन के प्रथम नियम से। बहुत ही कम बुकों में मिलेगा, ठीक है, बहुत ध्यान से, बहुत अजीब बात है, कंफ्यूज हो जल्दी। बल की खोज न्यूटन के प्रथम नियम से हुई, लेकिन बल का जो फॉर्मूला आया वो न्यूटन के द्वितीय नियम से आया, ठीक है। बल की खोज तो न्यूटन के प्रथम नियम से ही उसका अस्तित्व महसूस हुआ था। चलो, तो अब my dear student formula होता है एफ बराबर एम ए, एफ को बोलते हैं बल, तो एम क्या हो गया, एम को बोलते हैं द्रव्यमान, ए को बोलते हैं त्वरण, तो हमारा फॉर्मूला बन गया, क्या बन गया, बल बराबर द्रव्यमान इंटू त्वरण। ये देखो स्क्रीन पर आ गया, क्या हो गया, बल बराबर द्रव्यमान इंटू त्वरण। द्रव्यमान के लिए हम क्या लगाएंगे my dear student, ए, ध्यान समझना, द्रव्यमान के लिए क्या लगाएं, सॉरी एम, द्रव्यमान के लिए हम क्या लगाएंगे, एम, और त्वरण, और त्वरण का विमीय सूत्र कहां रहा, ये देखो ऊपर रहा एल टी माइनस टू रहा, ये हमने यहां रख दिया। आप क्यों निकालें, जब निकाल चुके हम।
अब तो बता नहीं समझा चुकी आपको, एल टी माइनस टू, इन तीनों को मिला दिया तो इसका विमीय सूत्र होता है वो होता है M L T minus two. तो याद रखना त्वरण का होता है एल टी माइनस टू, और जो बल होता है, बल का विमीय सूत्र होता है M L T minus two. क्या होता है? M L T minus two. Okay चलो चलते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ, सॉरी विमीय सूत्र की तरफ। नेक्स्ट विमीय सूत्र आपका क्या रहा my dear student, वो रहा आपका कार्य। किसका है? कार्य। तो कार्य बराबर आपको ये पढ़ा होगा डब्ल्यू बराबर एफ इंटू डी, पढ़ा था, डब्ल्यू बराबर एफ इंटू डी, यानी हम ये कह सकते हैं कार्य बराबर होता है बल गुणा विस्थापन। क्या होता है? कार्य बराबर होता है बल गुणा विस्थापन, ठीक है। तो बल का विमीय सूत्र कार्य बराबर होता है बल गुणा विस्थापन, देखो जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन, ध्यान समझना, कार्य बराबर बल गुणा विस्थापन। बल का विमीय सूत्र अभी हम पीछे निकाल चुके, ये लिखा है M L T minus two, और विस्थापन को मीटर में नापेंगे, इसके लिए एल लगा दिया, इन तीनों को मिला दिया, ये हो गया M L square T minus two. क्या हो गया my dear student? ये हो गया M L square T minus two. किसका होता है? कार्य का। तो आपसे पूछा जाए कार, कार का, कार का विमीय सूत्र, तो आप बताएंगे M L square T minus two. एक और समझ लो, इस कार से संबंधित और सी समझ लो। जैसा कि अभी हमने पीछे बताया था बेटा कि कोई व्यक्ति कहीं से चले, कोई व्यक्ति जिस बिंदु चले, घूम करके अगर उसी बिंदु पर आ जाए तो विस्थापन कैसा होगा? जीरो होगा। और जब विस्थापन जीरो होगा तो कार्य जीरो होता, ध्यान रखना, जब विस्थापन जीरो होगा तो कार्य जीरो होगा। कैसे देखो, अब इस बात को थोड़ी सी <laughs> दिमाग भी आपका लग जाएगा, ठीक है, छोटा सा जोक सुन लो, वो भी कंप्लीट हो जाएगा और ये भी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। दो भाई थे, कलुआ और भूरा, ठीक है, ध्यान समझना, कलुआ और भूरा दो भाई थे, तो दोनों भाई अच्छे थे, ठीक, कलुआ और भूरा दो भाई थे, तो वो जैसे लॉकडाउन ऐसे ही था, ठीक है। इसके बाद वो दोनों दारू पीने गए, ठेका खुल गए तो दोनों दारू पीने गए। उनका जो उन, वो गए तो भी ठेका था, ठेका एक मतलब रेलवे लाइन से होकर जाना पड़ता था, उसके बगल में ठेका था, तो वे रेलवे लाइन के किनारे किनारे गए। आपने देखा होगा my dear student कि बहुत सारी मकान पहली बार मान लीजिए गांव है, गांव बसा होगा और बाद में अगर रेलवे लाइन निकल जाए तो, तो कभी-कभी देखा होगा कि बहुत सारे मकान बिल्कुल रेलवे लाइन के किनारे ही आ जाते, आ जाते हैं। तो करुआ कलुआ और भूरा दो व्यक्ति थे, दोनों व्यक्ति, दोनों व्यक्ति वहां से गुजरे उसी मकान से और चले गए सीधे वहां से रेल पटरी किनारे किनारे पहुंचे और ठेका से दारू ली, कस के दारू पी। My dear student, जब वे दारू पी करके कस, जब वे दारू पी करके बहुत ज्यादा नशा में हो गए तब चले। अब गर्मी नकल, ग-, गर्मी उनको लगने लगी, गर्मी लगने लगी तो उन्होंने अपनी अपनी शर्ट निकाल के अपने कंधे पर रख ली, शर्ट निकाल ली कंधे पर रख ली, चलने लगे। चलते रहे, दारू में इतने ज्यादा बिजी थे कि वो शर्ट कहीं जैसे जो, जो हमने क्या बताया, जो मकान वो नहीं, जो, जो मकान रेलवे लाइन के किनारे बना था बिल्कुल, ठीक है, उस मकान के थोड़े से पहले लगभग दस पंद्रह कदम पहले ही वो उन दोनों की शर्ट जो कंधे पर रखी थी वो सरक गई, मतलब गिर गई, शर्ट गिर गई। अब ये कलुआ और भूरा दोनों व्यक्ति जैसे ही मकान के पास आए, मकान के पास पहुंचे तो इन्हें नशा के मारे ये दिखाई दिया कि वो मकान रेलवे के, रेलवे लाइन के किनारे नहीं, रेलवे के बीच में, लाइन के बीच में बना है।
तो कलुआ भूरे से बोले कि भूरे भैया, कही हाँ आप ये सुनते हो यार, ऐसा लग रहा है बताओ आदमी कितने ज़्यादा बेवकूफ़ हैं। तो उसने कहा हाँ भैया, का का बेवकूफ़ हैं? कहीं हम आप जब यहाँ से गुजरे थे, हम आप जब यहाँ से गुजरे थे तब ये मकान नहीं था, लेकिन हम आप जैसे ही दारू पीकर लौट करके आए, लौट करके आए, व्यक्तियों ने यार इतना बक, इतनी देर में मकान बना दिया, वो भी लाइन के ऊपर। उन्हें नशा के मारे वो मकान कहाँ दिख रहा था? पटरी के ऊपर। उन्हें लग रहा था कि ये पटरी के ऊपर बना है। तो बोले तो क्या होगा? कही यार हम तुमने ज़िंदगी में कोई अच्छा काम नहीं किया, आज एक काम कर लो, इस मकान में बच्चे होंगे, लेडीज होंगी, बहुत नन्हे मुन्ने बच्चे होंगे, और जैसे ही ट्रेन आएगी सब मर जाएँगे, कुछ यार अच्छा काम कर लो। <laughs> तो कलुआ बोला पूरा से कि भाई क्या किया जाए? कही यार ऐसो करो कुछ आज जाके धक्का लगाए के मकान के एक तरफ कर दे, समझना। उन्होंने कहा इस मकान में धक्का लगाओ, धक्का लगा के मकान के एक तरफ कर दो। तो उन दोनों ने क्या किया, उस मकान की दीवार पर धक्का लगाने लगी। भी कहा ले कलुआ, भी कहा ले भूरा, ले कलुआ, ले भूरा। तो रात उन्होंने बेटा रात भर धक्का लगाया, पसीना में बिल्कुल भींग गए, ठीक है। उन्होंने रात भर धक्का लगाया, जब तक नशा रहा उन्होंने रात भर धक्का लगाया। जैसे ही सुबह चार बजे उनका थोड़ा सा नशा निकला, नशा उनका कम हुआ, तो उन्हें कुछ लगा। उन्होंने कहा कि भूरा, कहीं हाँ कलुआ, कहीं सुना था, कहीं हाँ, कहीं देखो यार मकान कितनी दूरी पर है, तो अब देखो रेलवे लाइन के किनारे आएगो। हम लोगों ने रात भर धक्का लगाओ तो मकान थोड़ा सा खिसक के, थोड़ा सा वहां से खिसक करके रेलवे लाइन के किनारे आएगो। क्यों? क्योंकि उनका नशा उचित गया, उन्हें रियल में दिखाने लगा। तो उन्होंने कहा यार हम तुमने बहुत ताकत लगाई और बहुत मकान के ताकत लगाए के एक तरफ खिसकाए कर दो, यानी अब अब ये व्यक्ति मरेगा नहीं। कहीं क्यों? कहीं ये देखो मकान एक तरफ रेलवे लाइन के किनारे आ गया, यहां से कोई भी अगर ट्रेन गुजरेगी वो ट्रेन आराम से गुजर जाएगी। अब इस मकान में गिरने वाला, अब इस मकान में जो भी व्यक्ति होंगे वो मरेंगे नहीं। तो वो बोला यार हम तुमने बुरा बोला कि कल्लू भैया हमने तुम्हें कितना धक्का लगाऊ, तो बोले हम तुमने बहुत धक्का लगाई, कहाँ देखो कहीं वे देखो डरी हमारी तुम्हारी शर्ट, हमने बताया था शर्ट शर्ट उन्होंने जो जो कंधे पर रख ली थी वो पहले ही सरक गई थी उनके कंधे से। तो उन्होंने कहा वे देखो हमारी हमारी तुम्हारी शर्ट है वो डरी, वहां से हम, वहां से हम तुमने धक्का लगाया और इस मकान को धक्का लगा करके यहां तक कर दिया।
पाँच पड़ाव बंद करियो। वो सही है और जाके बाद देखो।
वहां पर वहां पर तो उन्होंने एक तरफ कर दिया, ठीक है, उन्होंने धक्का लगा करके एक, एक तरफ कर दिया, ओके।
हाँ।
जब उन्होंने धक्का लगा करके एक तरफ कर दिया, किसको कर दिया? उसको, ठीक है। जब उन्होंने धक्का लगा करके धक्का लगा करके उसको एक तरफ कर दिया, अब उन्होंने कहा कितना कर दिया, कहीं देखो हम लोगों ने शर्ट वहां तक डाली थी और मकान यहां तक आ गया, हम लोगों ने खूब धक्का लगाया। वो दोनों ने शर्ट उठाई और अपनी चले गए, ठीक है। हंसी आई कुछ, ठीक आगे देखो। अब my dear student ध्यान रख देना, वहां मकान पर धक्का लगाया, मकान अपनी जगह से कहीं गया नहीं गया, यानी विस्थापन कितना हुआ? जीरो। मकान तो अपनी जगह नहीं, जब विस्थापन जीरो तो कार भी कैसा होगा? जीरो होगा। बात समझ गए? यानी विस्थापन कितना है? विस्थापन आपका जीरो, विस्थापन आपका जीरो है तो कार भी, विस्थापन जीरो तो कार भी आपका कितना होगा? जीरो होगा।
बात ठीक है, थोड़ा सा एंजॉय भी हो गया होगा और बात भी समझ में आ गई। ओके, तो कार्य का जो विमीय सूत्र होता है वो क्या होता है my dear student, वो आपका होता है M L square T minus two. चलो नेक्स्ट बात करते हैं my dear student संवेग की। किसकी बात करें? संवेग। My dear student formula होता है संवेग बराबर द्रव्यमान गुणे वेग। क्या होता है? संवेग बराबर द्रव्यमान गुणे वेग। और जैसा कि हम आपको बता चुके, ये रहा द्रव्यमान। द्रव्यमान के लिए क्या लगाएंगे? कैपिटल एम, वेग का पीछे रहा एल टी माइनस वन, दोनों को मिला दिया तो संवेग का विमीय सूत्र होता है L T minus one. Next देखो शक्ति, आपको पता होगा शक्ति मतलब ताकत, ऊर्जा, शक्ति को एक सामर्थ्य और बोलते हैं, ठीक है। तो शक्ति बराबर क्या होता है? शक्ति बराबर आप लोगों ने पढ़ा होगा कार्य बटे टाइम, पढ़ा था, यानी शक्ति बराबर कार्य बटे समय होता है। तो शक्ति बराबर वर्क अपॉन टाइम। तो वर्क का विमीय सूत्र ये देखो रहा ऊपर, वर्क का विमीय सूत्र यहाँ डायरेक्ट रख दो, क्या होता है? M L square T minus two. तो वर्क का विमीय सूत्र होता है M L square T minus two, time का विमीय सूत्र होता है टी, और टी को ऊपर कर दिया तो इसका विमीय सूत्र होता है M L square T minus two. देखना, देखो ध्यान से, एम एल लिख दिया, ये टी जब ऊपर जाएगा तो माइनस पावर इस पर भी आएगी, दो और एक तीन, तो इसका विमीय सूत्र हो गया M L square T minus two. तो my dear student यहां तक क्लियर हुआ, शक्ति का विमीय सूत्र होता है M L square T minus two. आगे देखो, सही है। नेक्स्ट दाब, my dear student दाब की बात करते हैं। दाब का फॉर्मूला होता है my dear student, दाब बराबर होता है बल बटे क्षेत्रफल, यानी इंग्लिश बोलेंगे फोर्स बटे एरिया। दाब बराबर होता है बल बटे क्षेत्रफल यानी फोर्स बटे एरिया। आगे चलो, अब फोर्स जो था, बल था, बल का विमीय सूत्र क्या था? देखो एक दूसरे से रिलेटेड है, मतलब जब सीख जाएंगे तब बहुत मजा। अब आप सीख गए होंगे कुल, देखो रखते जा बनता जाएगा। देखो दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल, बल का, बल का विमीय सूत्र हम निकाल चुके, हम सीख गए क्या होता है M L T minus two. एक क्षेत्रफल का सबसे पहला विमीय सूत्र था एल स्क्वायर, दोनों को मिला दिया, देखना ध्यान से, एक एल से एक एल कैंसिल, तो एक एल से एक एल कट जाएगा और एक एल ऊपर जाएगा, हो जाएगा M L minus one T minus two. ये हो गया दाब का विमीय सूत्र। आगे चलो, बल आघूर्ण, बल आघूर्ण की बात करें तो देखना बल आघूर्ण कैसे रखेंगे my dear student, ऐसे देखना, घर में चकिया होती चकिया, वहां से एक प्रश्न आता है कि जो हत्था होता है वो परधी के पास लगाया जाता है, वहां बीच वाले होल के पास नहीं लगाया जाता, क्यों? आपने देखा होगा जो भी बोल्ट खोलने वाला पेचकस होता है, पेचकस का हत्था बड़ा बनाया जाता है, क्यों? तो इन सब के रीजन किसके द्वारा आते हैं? बल आघूर्ण के द्वारा, ठीक है जी। जब आएगा टॉपिक तब बताएंगे, बिल्कुल समझ लो, सिंपल बात होती है my dear student, बल बल आघूर्ण बराबर होता है बल गुणे क्रिया रेखा के बीच की दूरी। देखो जैसा कि स्क्रीन पर अभी देखेगा थोड़ी देर में, बल आघूर्ण बराबर बल गुणे घूर्णन अक्ष से बल की क्रिया रेखा के बीच क्रिया रेखा की दूरी। नेक्स्ट चलो, तो बल आघूर्ण बराबर क्या हो जाएगा? बल का फॉर्मूला, बल का विमीय सूत्र my dear student M L T minus two, घूर्ण, घूर्णन अक्ष से क्रिया रेखा की दूरी, दूरी है, दूरी मान नापेंगे मीटर में, और मीटर के लिए क्या लगाएंगे? एल। तो ये हो गया बल आघूर्ण बराबर M L T minus two into L, तीन जिसको मिला दिया एल और एल कितने हो गए? दो एल, तो यहां से बन गया M L square T minus two. ध्यान से देखना, बल आघूर्ण का विमीय सूत्र होता है M L square T minus two, ये विमीय सूत्र और किसका है? ये विमीय सूत्र आपका है कार्य का।
है क्या नहीं? अभी पीछे बताया था ये विमीय सूत्र किसका है, कार का और है। ऐसी बहुत सारी एक से मिलेंगे, ठीक है। चलो आवृत्ति, आवृत्ति बराबर बिल्कुल सिंपल सा होता है my dear student, आवृत्ति बराबर होता है वन अपॉन आवर्तकाल। क्या होता है? आवृत्ति बराबर वन अपॉन आवर्तकाल। My dear student, आवृत्ति बराबर वन अपॉन आवर्तकाल, आवर्तकाल इंग्लिश बोलते हैं टाइम पीरियड। तो आवृत्ति बराबर वन अपॉन आवर्तकाल, वन का बन रहा, टाइम पीरियड मतलब टाइम, और टाइम के लिए क्या लगाएँगे, टी, टी ऊपर कर दो, तो आवृत्ति का विमीय सूत्र होता है टी माइनस वन। क्या होता है my dear student? आवृत्ति का विमीय सूत्र होता है टी माइनस वन। पृष्ठ तनाव, पृष्ठ तनाव क्या होता है? तो देखो पृष्ठ तनाव क्या होता है, देखो जैसे मान लो ये, ये मेरी पूरी स्क्रीन है, इस स्क्रीन पर कोई हम पेचकस लगाएँ या किसी होल से ऐसे करके ताकत लगाएँ उसके द्वारा, तो ये पृष्ठ है, ठीक है। ये आपको अभी हम क्लियर नहीं बता सकते। एक और समझो, जैसे पानी होता है, पानी जैसे आपने देखा घर में बेसन बनता है, बनता है तो बेसन बनता है, आपने देखा ऊपर एक झिल्ली टाइप की पड़ जाती है पृष्ठ, ठीक है। तो ऐसे ही करके होती है पृष्ठ तनाव। एक और देखा होगा बारिश होती, बारिश, ठीक है, बारिश होती है, बारिश में कहा जाता है my dear student ओले गिरते हैं, तो ओले गोल किस कारण होते हैं? वहां पर भगवान, ऐसा तो नहीं भगवान जी बैठे हुए हैं और, और, और ओले जो बर्फ उस बर्फ का गोल कर कर हाथ से फटाफट फटाफट बना के फेंकते, भगवान जी तो गोल नहीं बनाते, लेकिन फिर भी ओले अपने आप गोल होते, किसके का कारण? तो बता देना उनको पृष्ठ तनाव के कारण। किसके कारण? पृष्ठ तनाव के कारण, ठीक है, पृष्ठ तनाव, जड़ता गोल पृष्ठ तनाव, ठीक है, ओले जो होते हैं ओले, ठीक है। तो पृष्ठ तनाव देखो, पृष्ठ तनाव क्या होता है देखो, तो पृष्ठ तनाव बराबर होता है my dear student force मतलब बल, यानी पृष्ठ तनाव बराबर होता है बल बटे लंबाई। क्या होता है? पृष्ठ तनाव बराबर बल बटे लंबाई। तो बल का विमीय सूत्र M L T minus two, लंबाई का विमीय सूत्र एल, तो एल देखो एक एल से एक एल कैंसिल, तो इसका विमीय सूत्र बन गया एम टी माइनस टू। क्या बन गया? इसका जो विमीय सूत्र था होगा यानी हो गया पृष्ठ तनाव का जो विमीय सूत्र होता आया है, पृष्ठ तनाव का जो विमीय सूत्र है वो क्या होता है? वो होता है आपका एम टी माइनस टू। क्या होता है? एम टी माइनस टू, सही है। पृष्ठ तनाव जो होता है, पृष्ठ तनाव का विमीय सूत्र होता है एम टी माइनस टू। कोई दिक्कत इस जगह तक कोई प्रॉब्लम पहले ही बताओ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं। तो पृष्ठ तनाव का विमीय सूत्र होता है एम टी माइनस टू। आगे चलें, आगे चलें, यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं होगी। पृष्ठ तनाव का विमीय सूत्र होता है एम टी माइनस टू, जैसा हमने बताया किसके कारण? पृष्ठ तनाव, ठीक है। तो अब बहुत बढ़िया क्वेश्चन है कि ओले किस कारण गोल होते हैं? पृष्ठ तनाव के कारण। चलो गतिज ऊर्जा, तो ये तो पढ़ी होगी my dear student कक्षा नौ में, गतिज ऊर्जा बराबर क्या होता है? एक बटे दो इंटू एम बी स्क्वायर। तो एक देखो, और हाँ एक बात और याद रखना, जब भी my dear student हम जब भी विमीय सूत्र निकालते हैं उनमें कोई भी कांस्टेंट होते उनका विमीय सूत्र नहीं होता, ठीक है। तो ये अभी हम बाद में लिखाएंगे विमाई की सीमाएं वगैरह, लेकिन समझ लो जैसे, जैसे देखो इसमें एक बटे दो लिखा तो एक बटे दो का विमीय सूत्र कहाँ से होगा? क्यों हमने कहा आपकी मूल राशि, क्योंकि विमीय सूत्र उसी का तो हो सकता है जिसकी मूल राशि के अंतर्गत आता होगा, सही है। तो एक बटे दो है, पाई है, फाई है, ये इनका सबका थोड़ी होगा, ठीक है। अब ऐसा है फाई किसी चीज को अगर प्रदर्शित कर रही तो उसका हो सकता है, वैसे नहीं होगा, ठीक है।
एक बटे दो का कोई विमीय सूत्र नहीं होगा। एम लिखा, एम के लिए क्या लगाएँ, कैपिटल एम। बी वेग होता है, वेग के लिए हम वेग का विमीय सूत्र हमने बताया क्या होता है, एल टी माइनस वन, ध्यान समझना बताया था। वेग का विमीय सूत्र होता है एल टी माइनस वन और इसके ऊपर स्क्वायर कर देंगे तो बन गया M square L square T square, दोनों को मिला दिया ये बन गया M L square T minus two. ध्यान से देखना my dear student, ये विमीय सूत्र किसका है, ये विमीय सूत्र कार का है, है कार का, ये विमीय सूत्र किसका है, कार का, तो ये विमीय सूत्र कार का। ऐसे करके प्रश्न और कार जब प्रश्न कराएँगे तो पता चलेगा है। गतिज ऊर्जा का विमीय सूत्र M L square T minus two, और यही कार का होता। और बताओ ये किसका था अभी हाल, जड़त, अभी ये पीछे आया बताओ, जड़त आघूर्ण का आया था पीछे, जड़त आघूर्ण का विमीय सूत्र था। देखो दिखाएँ, ये देखो है, सॉरी बल आघूर्ण, जड़त आघूर्ण तो अभी आए नहीं, आगे आए। बल आघूर्ण, बल आघूर्ण विमीय सूत्र क्या था, ये था एम एल स्क्वायर, किसके बराबर था, कार का, ठीक है सही है। गतिज ऊर्जा क्या होता है, कार। देखो अब बात करते हैं my dear स्थित ऊर्जा, स्थित ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है, देखो यू बराबर एम जी एच, एम का रहा एम, जी होता है गुरुत्वीय त्वरण, त्वरण का क्या होता है L T minus two, H होती है ऊंचाई, इसके लिए एल आता है, तीनों को मिला दिया क्या बन गया M L square T minus two, ये भी किसके कार के बराबर होता है, तीन चार इकट्ठे हो गए। आगे चलो, एक मेरी बात दिमाग पर रख लेना my dear student, मोटी सी बात कि जितनी भी ऊर्जाएँ होती हैं, जो भी ऊर्जाएँ हों, ऊर्जाओं का विमीय सूत्र हमेशा एक होता है, क्योंकि मात्रक भी एक ही होता है। कौन होता है मात्रक, जूल, सही है। चलो जो हमने my dear student हमने बताया था प्रकृति में चार मूल बल होते हैं, उसमें बताया था गुरुत्वाकर्षण बल पहला बताया था, उस गुरुत्वाकर्षण बल का और निकालो, ये बहुत पूछा जाता है, कंपटीशन लेवल में भी पूछा था ऐसे, क्योंकि थोड़ा सा अजीब होता है, ठीक है। देखो ध्यान से, तो गुरुत्वाकर्षण बल का सबसे पहले देखो फॉर्मूला क्या होता है, कैपिटल एफ बराबर capital G M one M two बटे आर स्क्वायर, क्योंकि हमसे गुरुत्व, हमसे जी का पूछता हमेशा, जी का भी सूत्र पूछता घुमा दो, तो जी का भी सूत्र जब घुमा के बनाएँगे तो क्या बन जाएगा देखो, तो ये गुरुत्वाकर्षण बल पूरा पूरा अगर नाम पूछें इस बुक में पूरा इसका जी होता है, उसका नाम होता है सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक, बताया था, क्या बताया, सार्वत्रिक, हमने उसका नाम बताया सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कैपिटल जी, क्या होता है देखो, अब देखना ध्यान से, जी उधर रखा, ये आर स्क्वायर का भाग था, इसमें गुणा हो गया, यानी एफ आर स्क्वायर बटे M one into M two का क्या लग गया, भाग बन गया। तो सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक यानी कैपिटल जी का विमीय सूत्र हो गया एफ आर स्क्वायर बटे M one into M two. Next चलो नेक्स्ट, अब देखो सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कैपिटल जी का विमीय सूत्र बहुत आता है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कैपिटल जी का विमीय सूत्र हम कैसे निकालेंगे देखो, तो कैपिटल जी का विमीय सूत्र हम निकालेंगे बराबर एफ जो होता है, एफ बल होता है, बल का विमीय सूत्र अगर पूछे क्या होगा, M L T minus two, सही है। बल का विमीय सूत्र होता है M L T minus two, R होती है त्रिज्या, उसका विमीय सूत्र होता है एल स्क्वायर, एम होता है द्रव्यमान, उसका विमीय सूत्र एम, एम टू ये भी द्रव्यमान, इसका विमीय सूत्र क्या होता है एम। अब ध्यान समझना, इस एल को, एल स्क्वायर को एल के साथ मिला दिया तो यहाँ से आप अब देखना ऐसे देखो, एक एम से एक एम काट दो, पहले समझो कट गया, एक एम से एक, एक एम से एक एम कैंसिल हो गया, एक एम जो नीचे बचा ऊपर जाएगा क्या हो गई एम माइनस वन, और दो एल और एक कितने हो गए तीन एल और टी माइनस टू, यानी सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कैपिटल जी का विमीय सूत्र होता है M minus one L cube T minus two, क्या होता है M minus one L cube T minus two, ठीक है। चलो प्रतिरोध, ये देखो ये बहुत बढ़िया है, बहुत बड़ा है, बड़ा नहीं है तो बहुत सरल, लेकिन बहुत ज्यादा घुमा हुआ लोग माँ बताते हैं, मैं भाई नहीं लगता। देखो आप लोगों ने हाई स्कूल में पढ़ा था, आप लोगों ने हाई स्कूल में पढ़ा था प्रतिरोध पढ़ा था। प्रतिरोध का अगर हम विमीय सूत्र निकालें देखो तो हमें पता है आर बराबर वी अपॉन आई होता है, सही ध्यान समझना, आर बराबर वी अपॉन आई होता है, ठीक बराबर। मुझे पता है वी बराबर डब्ल्यू अपॉन क्यू होता है, पढ़ा था। वी जो बी एन विभव है, वेग नहीं है, क्या होता है वी बराबर होता है डब्ल्यू अपॉन क्यू, पढ़ा है, क्या होता है वी बराबर डब्ल्यू अपॉन क्यू होता है। तो यहाँ बी का जो मान था, बी की जगह हमने लगा दिया W upon Q into I है, और क्यू बराबर आप लोगों को हमने बताया पढ़ा था हाई स्कूल में, ठीक है, हाई स्कूल जिसने पढ़ाया हो, हमने किस किसी ने पढ़ाया हो, वहां पर आपने पढ़ा हो क्यू बराबर I T पढ़ा था, इंटर भी पढ़ेंगे, क्यू बराबर I T पढ़ा था, तो क्यू को हटा करके हमने I T लगा दिया, आई इंटू आई, दो आई हो गई, तो यहां से बन गया W upon T I square, क्या बन गया डब्ल्यू बर W upon T I square. बस इतना कर लिया my dear student, विमीय सूत्र निकल गया, ठीक है। बहुत अच्छा विमीय सूत्र है प्रतिरोध का, बहुत एयरफोर्स वगैरह में बहुत पूछा जाता है इसका, ठीक है, नेवी और एयरफोर्स में देखना, अगर मॉडल पेपर देखना प्रतिरोध वगैरह बहुत विमीय सूत्र पूछा जाता है। तो यहां से बन गया W upon T I square बन गया। डब्ल्यू का विमीय सूत्र हम निकाल चुके पीछे, अभी रट गया होगा बहुत बार, क्या हो गया M L square T minus two. ये किस किस का होता है सुनो, M L square T minus two ये आपका गतिज ऊर्जा का होता है, ये आपका स्थित ऊर्जा का होता है, ये आपका कार्य का होता है, ठीक है, ये आपका बल आघूर्ण का होता है, बताया था। और अब देखो डब्ल्यू का ये होता है, टी होता है समय, इसके लिए क्या लगा दिया टी, और आई के लिए ए हमने बताया था, विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है, एम्पियर के लिए क्या लगाते हैं कैपिटल ए, और इसलिए ए के लिए आई के लिए ए लगा दिया, स्क्वायर लगा, स्क्वायर लगा दिया। इसको पहले ले एम लिखा, ध्यान समझना, एम लिखा, फिर एल स्क्वायर लिखा। देखो ऊपर दो टी थी निगेटिव, एक टी और ऊपर पहुंच गई निगेटिव जुड़ जाएगी, तो हो गया M L square T minus three. A इधर प्लस का था, ऊपर चला किसका हो गया माइनस का, यानी प्रतिरोध का जो विमीय सूत्र होता है वो होता है आपका क्या M L square T minus three A minus two. क्या होता है my dear student, यानी इसका विमीय सूत्र होता है M L square T minus three A minus two. सही है, यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो आज के लिए आज का वीडियो वैसे भी कुल बड़ा हो गया, ठीक है, फिर भी हमने पूरे ही खत्म कर दिया। आ, आप सुनना, अब my dear student इतना है जितने हमने करवा दिए इनकी आप प्रैक्टिस करना, और बिल्कुल सिंपल, ज्यादा कोई टेंशन लेनी नहीं, बीच बीच चार पांच वर्ड है इंग्लिश के वही लगाते चलना, ठीक है। अच्छे समय ना बहुत मजा आएगा, अभी इसके आगे यूज होंगे तब देखना क्या क्या कमाल होता है इनका, ठीक है। अब आपका एक काम और करना my dear student, जितने भी आपने हाई स्कूल तक फॉर्मूला पढ़े होंगे उनके विमीय सूत्र अपने मन से निकालना और फिर अपनी पीडीएफ से मिला लेना, सेम मिलेंगे, पता करना, प्रैक्टिस करना, ठीक है। तो इसी के साथ ही मैंने तीस सर अभी आपके और भी कुछ इंपॉर्टेंट विमीय सूत्र हम और लेके आएंगे, ठीक है, अगले वीडियो में, और अगले वीडियो विमीय सूत्र खत्म कर देंगे, फिर आपको बताएंगे कि विमीय सूत्र का क्या यूज है, कौन कौन सी सीमा है, कहाँ काम करते हैं, कहाँ काम नहीं करते हैं, ठीक है। इसी के साथ ही मैंने तीसरा आप लोगों से विदा लेना चाहता हूँ, ठीक है। और आपको जैसा भी वीडियो लगे आप लोग बताएं, आप लोग बताते नहीं हैं, हमें बताया करो, ठीक है, जैसा भी हो।
हम उसमें देखा करें कि भाई कौन सी हमसे गलती होती पढ़ाने में, पढ़ाना आता है क्या नहीं आता, और लोगों से कितनी कमज़ोर हैं और पढ़ने, ठीक है। तो ये भी जो, जो भी आपकी बात हो आप बताएं करें, ओके। इसी के साथ ही ये वीडियो देखें, इसके साथ पीडीएफ मिलेगी, कॉपी लिखते चलें, मस्त बनाते चलें, जो भी आपके डाउट हो वो हमें बताएं और हम किसी और क्लियर करेंगे, ओके। इसी के साथ ही मैं नीतीश आप लोगों से विदा लेता हूँ, ओके, गुड बाय।